हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. तो बहुत सारे लोगों का नीचे कमेंट सेक्शन पे सवाल होता है कि मैम क्या आप पर्सनल सेशन लेते हैं? यस ऑफ कोर्स, मैं पर्सनल सेशन लेती हूँ और पर्सनल सेशन में टैरो, एस्ट्रोलॉजी, काउंसलिंग, रेमेडीज़ सभी चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं। और one on one session book करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के एंड में मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएंगी। आपने उस नंबर पे सिर्फ व्हाट्सएप करना है और आपको डिटेल्स मिल जाएंगी और डिटेल्स को फॉलो करके आप one on one session book कर सकते हैं। तो ये है आप लोगों के लिए November 2024 की Love Tarot Reading. और इस रीडिंग में आप जानेंगे कि खासकर November मंथ में आपकी लव लाइफ़ से रिलेटेड चीज़ें कैसी रहेंगी, आपके Partner की क्या एनर्जीज़ होंगी, आपकी क्या एनर्जीज़ होंगी, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप November मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए जी November मंथ की रीडिंग शुरू करते हैं। चलिए लिब्राज, आप लोगों के लिए देखें कि November 2024 में आपकी लव लाइफ़ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे और थर्ड सेट ऑफ कार्ड्स में हम देखेंगे कि फाइनली November मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है डॉग। और डॉग हम सब जानते हैं वफादारी, ट्रू फ्रेंडशिप के लिए जाना जाता है और कुछ ऐसी ही एनर्जीज आपके मन में अपने Partner के लिए कुछ टाइम से या फिर November स्टार्टिंग या November मंथ में रहती हुई दिख रही हैं। हो सकता है कि आपको कुछ टाइम से अगेन या फिर November मंथ में ऐसा लग रहा है कि भाई जो भी हो, लेकिन आप हमेशा अपने Partner के लिए लॉयल रहेंगे, आप हमेशा अपने Partner के लिए ट्रू रहेंगे। अब देखिए, इसका मतलब ये नहीं है कि कुछ इश्यूज मसले हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकते हैं, कुछ के लिए नहीं हो सकते हैं। अभी हम आगे बढ़ेंगे तो देखेंगे कि क्या एनर्जीज हैं, लेकिन फ़िलहाल के लिए डॉग का कार्ड आपके लिए बहुत ही मन ही मन Partner को लेकर लॉयल्टी, ट्रू फ्रेंडशिप या फिर you know एक बहुत ही कमिटेड वाली एनर्जीज की बात करता है। और सरफेस लेवल के लिए फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि शायद कुछ टाइम से या फिर November स्टार्टिंग में आप बहुत अपनी तरफ से एक्शन नहीं ले रहे हैं, बहुत अपनी तरफ से इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं अपने Partner के लिए, इस Relationship के लिए। अब देखिए, रीज़न सबके लिए डिफर करेंगे और फिर से मैं कहूँगी हम आगे बढ़ेंगे तो पता लगेगा कि रीज़न क्या है, लेकिन यहाँ पर फ़िलहाल ये कार्ड कहता है कि आप बहुत अपनी तरफ से चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं या इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं, थोड़ा सा आप विड्रॉ कर रहे हैं Partner से, इस Relationship से। और देखिए, इसीलिए या फिर अदरवाइज भी टू ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक गैप आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए, ये गैप महसूस करने के लिए सब लिब्रास के लिए डिफरेंट रीज़न रहेंगे। कुछ के लिए जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि आप ही थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं, इसके बावजूद कि मन ही मन बहुत एक लॉयल्टी, बहुत एक you know कमिटेड या फिर मैं कहूँगी ट्रू फ्रेंडशिप वाली फीलिंग आपके मन में रह रही है, लेकिन कहीं you know आप अगेन उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं जिसकी वजह से अदरवाइज एक गैप आप महसूस कर रहे हैं। अब कुछ लिब्रास के लिए ये भी हो सकता है आपको ऐसा लग रहा है कि Partner उतना ज़्यादा एक्शन इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं या Partner की तरफ से कुछ इश्यूज मसले हैं जिसकी तरफ से एक गैप आ रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ही अपनी तरफ से थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं। एंड एंड नवंबर के लिए यहाँ पे डेथ एंड शील्ड के कार्ड्स कहते हैं कि किसी चीज़ को एंड करके एक नई बिगनिंग आप करना चाह रहे हैं। अब फिर से देखिए सब लिब्रास के लिए डिफर करेगा। जैसे कि अभी मैंने आपको कहा कि आप थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं या फिर एक गैप आपको महसूस हो रहा है, तो हो सकता है कि एंड नवंबर में आपको ऐसे लगे कि भाई बहुत हो गया, इस गैप को एंड करते हैं और चीज़ों को रिजॉल्व करते हैं, सॉर्ट आउट करते हैं और फिर से नए सिरे से चीज़ों को शुरू करते हैं। जो पुरानी चीज़ें हैं, मसले हैं, उनको कहीं you know ख़त्म करते हैं। और इक्का दुक्का लिब्रास, देखिए मैं सबकी बात नहीं कर रही हूँ, इक्का दुक्का लिब्रास के लिए ये भी हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि भाई पता नहीं इस Relationship का फ्यूचर है नहीं है, या फिर you know आप हर्ट हो रहे हैं और इसीलिए किसी लेवल पे आप चीज़ों को एंड करना चाह रहे हैं। और यहाँ पे शील्ड का कार्ड कहता है शायद आप खुद को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं और इसीलिए कुछ चीज़ों को एंड कर रहे हैं, क्योंकि आपको मन ही मन ऐसा लग रहा है कहीं आप हर्ट ना हो जाएं, कहीं आप ना परेशान हो। और ये देखिए यहाँ पे मैं बुक के कार्ड को रीड करना भूल गई जो कि टू ऑफ कप्स के नीचे है। तो हो सकता है कि आप खुल के अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस भी अपने Partner को नहीं शेयर कर रहे हैं, किसी लेवल पे किसी तरीके की एक सीक्रेसी आप मेंटेन कर रहे हैं। कुछ तो या आप अपने Partner से छुपा रहे हैं या फिर आपको ऐसे लग सकता है कि भाई Partner आपसे छुपा रहे हैं और इस वजह से भी एक डिस्टेंस आप महसूस कर रहे हैं या फिर आप दोनों के बीच में आ रहा है। एंड अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है सेवन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स, और ये कार्ड भी कहीं पैसिव एनर्जीज की बात करता है। ये कार्ड कहता है कि आपके Partner ने एक पॉज लिया हुआ है। अगेन देखिए पॉज लिया हुआ है तो वो भी कहीं उतने एक्शन इनिशिएटिव्स आपके लिए इस Relationship के लिए नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। और रीज़न सब लिब्रास के Partner के लिए डिफर करेगा, लेकिन सेवन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कोई प्लानिंग, कोई सोच उनके मन में चल रही है फ्यूचर को लेकर। अब कुछ लिब्रास के Partner के लिए हो सकता है उनको ऐसा लग रहा है कि भाई डिसीजन और चॉइस लेते हैं कि आगे इस Relationship से रिलेटेड किस डायरेक्शन में जाना है, भाई ऐसे ही आगे बढ़ते रहें, यू टर्न ले लें, लेफ़्ट टर्न ले लें, राइट टर्न ले लें, तो एक डायरेक्शन वो सोचना चाह रहे हैं या कोई भी और डिसीजन चॉइस हो सकता है इस Relationship से रिलेटेड जो वो लेना चाह रहे हैं, उसी से रिलेटेड एक सोच उनके मन में चल रही है। थोड़ा सा चीज़ों को एनालाइज कर रहे हैं, थोड़ा सा जो भी आप दोनों के बीच में काफ़ी टाइम से या कुछ टाइम में हो रहा था उसके बारे में भी सोच रहे हैं और उसी के बेसिस पर डिसीजन और चॉइस लेना चाह रहे हैं। मन ही मन के लिए बटरफ्लाई का कार्ड कहता है उनको ऐसा लग रहा है कि कुछ चीज़ें हैं जिनको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, जिनको बेहतर करने की ज़रूरत है, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कुछ चेंजेस लाने की ज़रूरत है, कहीं चीज़ें और बेहतर हो सकती हैं, इस चीज़ का एहसास उनको मन ही मन है और हो सकता है इसी को लेकर वो बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। लेकिन देखिए मिड नवंबर के लिए सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, जानते भी हैं, लेकिन कहीं एक पॉजिटिव एक्शन इनिशिएटिव्स उस डायरेक्शन में नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि चीज़ों से एस्केप कर रहे हैं, भाग रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं। और सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड चीटिंग की भी बात करता है। अब देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ लिब्रास कि आपके Partner चीटिंग कर रहे हैं, और जब भी, भी चीटिंग वर्ड आता है ना तो ज़्यादातर सब लोग थर्ड पार्टी, रोमांटिक ट्रायंगल के बारे में सोचने लगते हैं। जब Partner या हम ट्रांसपेरेंसी नहीं रख रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, तो वो भी चीटिंग होती है। जितना time you know relationship deserve करता है, किसी भी रीज़न की वजह से नहीं दे पा रहे हैं, तो वो भी कहीं Relationship के लिए अनफेयर होना होता है। तो यहाँ पे देखिए जैसे मैंने अभी आपको बताया कि सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड चीटिंग की बात करता है। या तो आपके Partner को ऐसे लग रहा है कि भाई वो फेयर नहीं है आपके साथ, इस Relationship के साथ, और कहीं उनको थोड़ा सा और बेटर तरीके से चीज़ों को डील करना चाहिए, जो कि हमने बटरफ्लाई के कार्ड में देखा भी कि कहीं किसी लेवल पे, you know, किसी लेवल पे नहीं कहूँगी, मन ही मन इस चीज़ का एहसास है, इस चीज़ को जानते हैं कि उनको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, लेकिन एक्शन इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं। और कुछ लिब्रास के Partner के लिए हो सकता है उनको लग रहा है लिब्रास आप फेयर नहीं हैं Relationship में, आप चीज़ों से भाग रहे हैं, आप चीज़ों को अवॉइड कर रहे हैं। देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। और डीपर लेवल के लिए फिश का कार्ड कहता है कि कहीं you know इस Relationship को सेंटर पॉइंट बना के चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं, इस Relationship के अलावा बाकी भी चीज़ों पे अटेंशन देते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए ऐसा करना चाहिए, मैं नहीं कहूँगी कि Relationship को सेंटर पॉइंट बनाना चाहिए, लेकिन यहाँ पे फिश का कार्ड कहता है कि Relationship से ज़्यादा बाकी चीज़ें, मनी, करियर या और भी लोग हैं, फ्रेंड्स हैं, उनको ज़्यादा प्रायोरिटाइज, उनको ज़्यादा प्रेफरेंस देते हुए दिख रहे हैं। लेकिन एंड नवंबर के लिए nine of wands and letter के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं वो अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस को कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं। और नाइन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है थोड़े से डरे हुए हैं, थोड़ा सा फियर है, थोड़ी सी इनसिक्योरिटी है, या फिर ऐसा भी हो सकता है उनको ऐसे लग रहा है कि बस वो थक गए हैं और एक्शन इनिशिएटिव्स और एफर्ट इस Relationship के लिए नहीं कर सकते हैं, या देखिए किसी चीज़ को लेकर थोड़ा सा हर्ट भी महसूस कर रहे हैं। जो भी हो, कहीं मन ही मन या तो कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे लेटर का कार्ड है।
अब देखते हैं लिब्रास की नवंबर मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए, सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है माउंटेन। माउंटेन का कार्ड चैलेंजेस की बात करता है, इश्यूज मसले होने की बात करता है, छोटी मोटी प्रॉब्लम्स, छोटे मोटे फिर से कहूँगी मसले होने की बात करता है जो कि इस Relationship में रह रहे हैं। और हमने बहुत ही क्लियरली देखा कि आप दोनों की भी एनर्जीज कहीं इसी you know से रिलेटेड हैं। और यहाँ पर सेवन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है बहुत एक कंफ्यूजन सी रह रही है, आप दोनों ही बहुत डिस्ट्रैक्टेड महसूस करते हुए दिख रहे हैं। शायद you know आप लोग बहुत सारी चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं, अगेन डिसीजन चॉइस लेना चाह रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें माइंड में आ रही हैं, Relationship पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं, Relationship पे अटेंशन नहीं दे पा रहे हैं, बहुत आप लोगों की डिस्ट्रैक्टेड डाइवर्टेड सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। लेकिन मिड नवंबर के बाद से यहाँ पे four of wands and lily के कार्ड्स कहते हैं चीज़ें बेहतर होती हुई दिख रही हैं आप दोनों की जो भी एनर्जीज हों, क्योंकि आपके लिए मैंने देखा एक गैप आप महसूस कर रहे हैं, आपके Partner चीज़ों को अवॉइड कर रहे हैं, चीज़ों को कन्फ्रंट नहीं कर रहे हैं, थोड़ा सा एस्केप कर रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए आप लोग एक दूसरे से मिल रहे हैं, कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा बातचीत हो रही है, कहीं या तो वेकेशन पे जाने का प्लान कर रहे हैं या फिर वेकेशन पे जा रहे हैं, या ज़्यादा you know date कर रहे हैं एक दूसरे के साथ। मैंने ऐसे डेट कर रहे हैं मतलब ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग हो रही है, किसी भी तरीके की फ़न मज़ा मस्ती हो रही है। और लिली का कार्ड कहता है कि एक मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। हो सकता है मिड you know नवंबर में आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लगे कि भाई बैठ जाते हैं इकट्ठे, बात करते हैं, let's talk about it and maturity के साथ चीज़ों को डील करते हैं। तो इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और एंड नवंबर के लिए भी यहाँ पे की का कार्ड कहता है चीज़ें किसी लेवल पे या तो सॉल्व हो रही हैं या फिर आप लोग करना चाह रहे हैं और सोल्यूशन पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, एक दूसरे को ब्लेम नहीं कर रहे हैं, एक दूसरे पर तोहमत नहीं लगा रहे हैं, कैसे चीज़ों को बेहतर करें उस पर फोकस कर रहे हैं। लेकिन या तो जो भी आस आपके आसपास के लोग हैं वो थोड़ी सी बातें कर रहे हैं आप लोगों के लिए, इस Relationship के लिए, वो चीज़ कहीं आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को बॉदर कर रही है, या फिर आप दोनों में से किसी एक की तरफ से ईगो इश्यूज रह सकते हैं। थोड़ा सा you know फिर से मैं कहूँगी कि एरोगेंस वाली एनर्जीज हैं जिसकी वजह से इश्यूज मसले हो रहे हैं। तो यहाँ पर मैं यही कहूँगी कि चीज़ें रिजॉल्व हो सकती हैं, बेहतर हो सकती हैं अगर एंड नवंबर में खासकर या नवंबर मंथ में ईगो को बीच में ना आने दें, क्योंकि माउंटेन का कार्ड भी कहीं ईगो की बात करता है। तो सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन बहुत थिन लाइन होती है सेल्फ रिस्पेक्ट और ईगो के बीच में। ईगो काम खराब करती है, सेल्फ रिस्पेक्ट चीज़ों को बचाती है। तो इसमें डिफरेंस जानने की कोशिश करें और यस, अगर ईगो नहीं रखेंगे थोड़ा सा अच्छे से कम्युनिकेट करेंगे तो चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए नवंबर 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।